नमस्कार दोस्तो कार कमपे रोज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त कौशल चौधरी और आज हम आपके लिए नई स्रिफ्ट के विभिन मॉडल उनकी कीमत और उनमें दिये गए फीचर्स की विश्तरस जानकारी देंगे हमारे आने वाले वीडियोज का तुरंत अपने मोबाइल पर नौटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब करके इस बेल आइकर पर किलिक करना ना भूले दोस्तो नई शिफ्ट चार मूलबूत स्रेंडियों में उपलब्ध है एल वी जैड और जैड प्लस मैनुवल के इंजन गियर वोक्स कॉंबिनेशन उपलब दें लेकिन पैट्रोल आटोमेटिक और डीजल आटोमेटिक विकल्प सबसे निचले एल ट्रिम में और सबसे उपरी जैड प्लस ट्रिम में उपलब नहीं है शिफ्ट के सबसे बेसिक मॉडल में एल मॉडल, LXI मॉ और दो एयरवेक्स यह महत्पूर्ण फीचर्स देने लगा है पुरानी शिफ्ट के निचले मॉडल में एवियर एयरवेक्स उपलब नहीं थे एसी और पावर इस्टीरिंग जैसे मॉलवूत फीचर्स भी LXI, LDI में उपलब हैं लेकिन अभी भी फ्रेंट पावर विंडो सेंट्रल लॉकिंग और पार्सल सीब जैसे सीधे सीधे फीचर्स उसमें उपलब नहीं हैं शुक्र है कि कम से कम LED टेल लेंप्स और टिल्ट एडजस्टेबल स्टीरिंग तो बेस मॉडल से दिया हुआ है एक और अच्छी बात यह है कि मारूती में चाइल्ड सीट लगाने में काम आने वाले आइसोफिक्स पॉइंट भी वेस मॉडल में दिये हुए हैं शुफ्ट के मिड वैरियंट वी एकसाई और वीडियाई उनमें मैनुवल और आटोमेटिक डौनों गियर वोक्स के बिकल्प उपलब्द हैं वीएकसाई पेट्रोल मैनुवल की कीमत है 6,4,000 रुपे ऑन रोड दिल्ली जो LXI से 80,000 रुपे महंगी हैं वीडियाई डीजल मैनुवल की कीमत है 7,8,000 रुपे यानि की LDI से 1,20,000 रुपे ज्यादा वीएकसाई और वीडियाई ऑटोमेटिक मॉडल मैनुवल मॉडल से 60,000 रुपे महंगे हैं VXI, VDI में चारो पावर विंडोज और रिमोट वाला सेंटर लॉकिंग दिया हुआ है उसमें एक साधारन बिना टच स्क्रीन वाली मुजिक सिस्टम भी मॉजूद है जिसमें Bluetooth, USB, FM, AUX और 4 स्पीकर दिये हुए है VXI, VDI में steering wheel switches, height adjustable driver seat, electrically adjustable mirror, co-driver sun visor और parcel self जैसे अच्छी सुब्दाइं आपको मिलती है स्टाइल बढ़ाने के लिए wheel covers, body color door handles और mirror दिये हुए हैं और indicators भी fender के वज़ाए mirrors पर दिये हुए हैं Swift के ZXI और ZDI variants में भी manual और automatic दोनो gear box के बिकल्प उपलब दे हैं ZXI petrol manual की कीमत है 7,20,000 रुपे on road दिल्ली जो VXI से 80,000 रुपे महंगी है ZDI diesel manual की कीमत है 4,5,000 रुपे यानि की VDI से 70,000 रुपे ज्यादा ZXI 80 और ZDI 80 models manual model से 60,000 रुपे महंगे हैं दोस्तो ZXI, ZDI में parking sensor और automatic climate control यह दो बहुत उप्युक्त feature दिये हुए हैं इसके अलावर rear wash wiper defogger, adjustable rear headrest, electrically folding mirror और fog lamp जैसी सुगधाई भी आपको मिल जाती हैं उपर से auto up anti pinch drivers window, 60,000 रेशो 40 split rear assist, दो टीटर, boot lamps और push button start and smart की जैसे छोटे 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 features भी दिये हुए हैं जो कभी कभी काम आते हैं लुक सुदानने के लिए alloy wheels दिये हुए हैं जो निचले वेरियंस के पईयों से एक इंच बड़े यानि की 15 इंच के हैं उन पर लगे टायर फिर निचले वेरियंस से 20 mm चोड़ हैं और एक छोटी लेकिन महत्पूर्ण चीज है ZXI, ZDI का Leather Reft Steering Wheel जो पकड़ में निचले वेरियंस के प्लास्टिक स्टीरिंग से काफी वेतर लगता है दोस्तों Shift के सबसे उपरी वेरियंस हैं ZXI Plus और ZDI Plus यह सिर्फ Manual Gearbox के साथ उपलब्द हैं उनमें फिलाल कोई Automatic विकल उपलब्द नहीं है इसका मतलग अगर आपको या तो पूरे फीचर्ट वाली या फिर Automatic Gearbox वाली लेकिन कुछ फीचर्ट कम होने वाली Shift ही मिल सकती है मारूती ने दोस्तों ऐसा क्यों किया इसका जवाब हमारे पास नहीं है Shift ZXI Plus की कीमत है 8,10,000 रूपे On Road दिली जो ZXI Model से 90,000 रूपे महेंगा है वही ZDI Plus ZDI Model से 1,00,000 रूपे महेंगा है ZXI Plus में जो सबसे उप्यूक फीचर्ट आपको मिलता है वो है उसका Reverse Parking Camera इसके अलावा ZXI Plus में एक ऐसा फीचर्ट है जिसके नाम पर वह ग्रहाकों को इतने ज़्यादा पैसे लगाता है जो है उसका Touch Screen दिखावे के लिए LED Projector Headlamp भी दिये हुए है लेकिन उनकी रोशनी पारमपरिक Headlamp जितनी ही है इसके अलावा LED DRL और Diamond Cut Design बाले Alloy Wheels गाड़ी की सोबा बढ़ाती है Shift के Top End Model का एक अच्छा फीचर यह है कि उसमें Android Auto और Apple CarPlay Software मौजूद है जो Phone Pairing का काम बहुत आसान बना देते हैं इसके अलावा उसमें On Board Navigation भी दिया हुआ है लेकिन Google App के सामने वह बिल्कुल ही बखवास है एक और मज़ेदार फीचर जो Top End Models में उपलब्द है वह है उसका Color TFT Driver Information Display जो गियर के संकेत और गाड़ी की अन्य जानकारियां देते हैं तो दोस्तों कुल मिलाकर हमारा सुझाव ऐसा है कि Shift के सबसे निशले Models और सबसे उपरी Models किसी काम के नहीं है सबसे निशले Models में Front Power Windows, Central Locking और Parcel Self जैसे मूलभूत खुबदाएं उपलब नहीं है 6 लाग की कीमत में वह काफी अच्छे फीचर्स देता है मगर हमारी राय में अगर आप 57 साल के इस्तेमाल के हिसाफ से गाड़ी खरीद रहे हैं तो ZXI, ZDI ये खासकर उनको Automatic Variants Shift के सारे Variants में सबसे बड़ी अबिकल्प हैं तो दोस्तों हमारे नए वीडियो का Notification पाने के लिए सब्सक्राइब करें और अगर आपको ऐसे और वीडियो देखने में दिल्चस्वी है तो लाइक करें और अपने अभी प्रियाय व्यक्त करने के लिए नीचे दिए ग